मॉडियूल 6 के इस हिसे में आप सीखेंगे कि वेब नाविगेशन कैसे की जाती है वेब पेज के अंदर बने हाइपर लिंक्स क्या होते है बुकमार्क्स या फेवरेट्स कैसे बनाए जा सकते है वेब पेज को सेफ और प्रिंट करना भी सीखेंगे एक पेज या स्क्रीन से दूसरे पेज या स्क्रीन पर जाने के प्रोसेस को वेब नाविगेशन कहते हैं आप जानते हैं कि जब हम कम्प्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो हमारा बुनियादी मकसद मुक्तलिफ सौफ्टवर्स को ओपन करना और उनमें काम करना होता है मसलन अगर हम टाइपिंग करना चाहते हैं तो उसका मतलूबा प्रोग्राम पहले ओपन करते हैं फिर इसमें टाइपिंग करते हैं बिलकुल इसी तरह अगर हम इंटरनेट के जिरिये मुक्तलिफ इंफिर्मेशन को अक्सेस करना चाहते हैं तो पहले हम इंटरनेट से connect होते हैं और browser को start करते हैं. फिर इसमें URL के जरिये मुक्तले websites को visit करते हैं. आईए इस section में ये सीखते हैं कि URL के जरिये मुक्तले websites को कैसे visit करते हैं. Opening our website. इसका तरीका ये है कि पहले हमें उस website का URL मालूम होना चाहिए. जिसको visit करना है, याद रहे कि हम पिछले लेसन में बता चुके हैं कि किसी website के URL को browser के address बार में टाइप करते हैं. इस वक्त हमारे सामने ये Internet Explorer 11 का browser open है. हम इस browser के address बार में ये URL टाइप करते हैं और फिर enter key को दबाते हैं. ये देखी, जब वेब पेज मुकमल तोर पर open हो गया, तो हमें browser में इस तरह से नजर आ रहा है. इस section में हम browser में backward और forward मूव करना सीखेंगे. लेगिन पहले हम एक मिसाल के जिरिये ये सीखेंगे कि backward और forward से क्या मुराद है. जब हम एक किताब को पढ़ते हैं और हम उसके अगले या पिछले सफाहत पर बहुत आसानी से जा सकते हैं, इसके लिए हम इस किताब के सफाहत को आगे या पीछे पलटते हैं. बिलकुल उसी तरह हम एक ब्राउजर में मुक्तलिफ साइट्स को विजिट करते हैं, तो हम अगली या पिछली वेब साइट्स पर backward या forward बटन के जिरिये जा सकते हैं. आईए, अब हम ब्राउजर में backward मूफ करना सीखते हैं. आपको इस वक्त इंटरनेट एक्स्प्लोरर का ब्राउजर नजर आ रहा है. आप देख रहे हैं कि एड्रिस बार के साथ बाईं तरफ, बैक और फावर्ड के बटन का कलर टिम है. यानि, अभी हम इनको इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि हमने अभी किसी वेबसाइट को विजिट नहीं किया. ये बटन उस वक्त इस्तेमाल होंगे, जब हम एक से ज्यादा वेबसाइट को विजिट करेंगे. लहाज़ा आएए, सबसे पहले हम वर्चुल युनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करते हैं. वर्चुल युनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम, एड्रेस बार में www.hec.gov.pk को टाइप करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं. हमारे सामने Higher Education Commission की वेबसाइट खुल गई है. अब हम यहाँ से जीमेल की वेबसाइट को ओपन करते हैं. इसके लिए दुबारा, एड्रेस बार में www.gmail.com टाइप करके एंटर को प्रेस करते हैं. और ये देखें, जीमेल की वेबसाइट ओपन हो गई है. यानि हमने इस सेशन में Virtual University, HEC, फिर जीमेल की साइट को विजिट किया है. आप देख रहे हैं कि इस वक्त हमें जीमेल का वेब पेज नजर आ रहा है. आप ये भी देख रहे हैं कि Back का बटन अब नुमाया हो गया है. लेकिन Forward का बटन अभी भी Dim है. Forward का बटन उस वक्त एक्सेस हो सकेगा जब हम Back बटन को इस्तमाल करेंगे. लिहाज़ा हम Back बटन पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि हमें अब HEC का पेज नजर आ रहा है, जिसको हमने जीमेल से पहले विजिट किया था. आपने ये भी नोट किया होगा कि अब Forward का बटन नुमाया हो गया है. आएए, अब Forward के बटन पर क्लिक करते हैं. ये देखें, जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, तो हमें अगला पेज यानी जीमेल डॉट कॉम नजर आ रहा है. हमने Forward और Back के बटन्स को इस्तेमाल तो कर लिया है. अब हम ये चाहते हैं कि यहां से हम Direct Virtual University के पेज़ पर चले जाएं. ऐसा करने के लिए हम Address Bar में बने इस चोटे से एरो पर क्लिक करते हैं. ये देखें, अब हमें इस लिस्ट में विजिट किये हुए पेज़ के लिस्ट नजर आ रही है. हम यहां से Direct किसी पेज़ पर जाने के लिए किसी URL पर क्लिक कर सकते हैं. इस वक्त हम Virtual University पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि अब हमें Virtual University का पेज़ नजर आ रहा है. इसी तरह, अब हम यहां से Direct आखरी विजिट किये हुए पेज़ जीमेल पर जाना चाहते हैं. इसके लिए हम दोबारा इस arrow को क्लिक करते हैं. फिर इस लिस्ट में से जीमेल डॉट कॉम पर क्लिक करते हैं. अब आपको स्क्रीन पर जीमेल का पेज़ नजर आ रहा है. आप Forward, Back और Home पेज़ पर जाने के लिए View Menu की Go To Option भी इस्तेमाल कर सकते हैं. Go To Menu के लास्ट में आपको Visited Web Pages के नाम दिखाई दे रहे हैं. आप इन में से किसी पर क्लिक करके मतलूबा वेब पेज़ पर डारेक्ट भी जा सकते हैं. इसके अलावा आप Keyboard की Alt प्लस Left Arrow की को प्रेस करके Back और Keyboard की Alt प्लस Right Arrow की को प्रेस करके Forward में जा सकते हैं. और Home पेज़ पर जाने के लिए Alt प्लस Home की Keys को प्रेस करें. Hypertext Link Hypertext की टर्म को सबसे पहले टेड निलसन ने अपनी किताब में डिफाइन किया. इसके मुताबिक Hypertext एक Non-Sequential Writing है यानि इसमें Text को एक Sequence या तर्तीब से नहीं लिखा जाता, बलखे इसमें Information को एक Non-Sequential Order में प्रेसेंट किया जाता है. इसमें एक पेज दूसरे बहुत से Pages से Connected होता है. इन Non-Sequential Pages को आपस में Connect करने के लिए Links Create किये जाते हैं. लिंक्स एक पेज के Word, Picture या किसी भी Object पर Selectable Connection होते हैं. जब इन पर Mouse से क्लिक किया जाता है, तो इस Links से Connected Page ओपन हो जाता है. ऐसे Links को Hypertext Links कहा जाता है. यानि Hypertext Links किसी वेब पेज के ऐसे Elements होते हैं, जिन पर क्लिक किया जाता है, तो वो किसी और वेब पेज या वेब साइट पर ले जाते हैं. जब Pictures, Graphics, Audio और Video और वीडियो वगेरा पर Links बनाए जाएं, तो इसको Hyper Links के अलावा Hyper Media Links भी कहा जाता है. जब आप वेब पेजिस को विजिट करते हैं, तो इन में मुख्तलिफ किसम के Hyper Links बने होते हैं. बाज Links Underline होते हैं. बाज का Color डिफरेंट होता है. इन Links में एक चीज़ कॉमन है, वो ये, कि जब किसी Link पर Mouse Pointer को ले जाते हैं, तो Mouse Pointer की शेप तबदील हो जाती है. आइए इसको एक मिसाल से सीखते हैं. आपको इस वक्त ये तीन पिक्चर्स नजर आ रही हैं. आइए, इन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इन में से कौन सी पिक्चर Hyper Link है. ये देखें, जब हम Mouse Pointer को पहली पिक्चर पर ले गए हैं, तो Mouse Pointer की शेप तबदील नहीं हुई, यानि ये Hyper Link नहीं है. इसी तरह जब हम mouse pointer को दूसरी picture पर ले गए, तो भी mouse pointer की shape तबदील नहीं हुई, यानि ये भी hyperlink नहीं है लेकिन आप देख रहे हैं कि जब हम mouse pointer को तीसरी picture पर ले गए हैं, तो mouse pointer की shape तबदील हो गई है यानि ये hyperlink है, इस पर click करने से एक और page open हो गया है ज्यादतार links हमें किसी web page पर ले जाते हैं, ताहम बाज ऐसे links भी होते हैं जिनको जब activate किया जाए, तो वो किसी file को download करते हैं कुछ ऐसे links भी होते हैं जिनको click करने से कोई multimedia file play होती है, जिसमें online, music, video वगएरा शामिल है किसी भी web page में तीन तरह के links होते हैं, as text, as image maps, as picture टेक्स्ट पर link दिखाने के लिए इनको highlight किया जाता है और इनका रंग भी मुख्तलिफ होता है, मसलन, इस web page में ये text links हैं पाज उकात, कोई picture भी link के तौर पर इस्तमाल होती है, मसलन, इस web page में ये picture links हैं, जब इन पर click किया जाएगा, तो relevant page open होगा image map एक single picture होती है, लेकिन इसमें एक से ज्यादा links बने होते हैं इस पर click करके हम इस image से connected मुख्तलिफ links को open कर सकते हैं जब हम browser में किसी link को activate करते हैं, तो इस link से connected page ज्यादा तर इसी window में open होता है लेकिन ऐसा भी मुमकिन है कि किसी link को एक नई window में activate करें, आईए इसे सीखते हैं इस वक्त हमने browser में Wikipedia का page open किया है हम इसके feature content से connected page को एक नई window में open करते हैं इसके लिए पहले हम mouse pointer को बाएं तरफ मौझूद feature content के link पर ले जाते हैं फिर इस पर right click करते हैं अब हम open in new window पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि feature content का page एक नई window में open हो गया है इसके इलावा ये भी पता चल रहा है कि Wikipedia का main page भी open है इसके इलावा अगर आप एक ही window में इस link को open करना चाहते हैं तो इस link पर right click करें और open in new tab की option पर click करें ये देखें, feature article का page पहले वाली tab के साथ दूसरी tab में open हो गया है इससे same window ही में एक और tab का इजाफ़ा हो जाता है और navigation बहुत ज्यादा आसान हो जाती है जैसे कि आप देख रहे हैं जब हम किसी किताब को पढ़ते हैं और किसी खास page को याद रखना हो तो उसके लिए हम उस page पर bookmark लगाते हैं इससे ये फाइदा होता है कि दूसरी दफ़ा उस page को देखने के लिए हमें पूरी किताब को नहीं खोलना पड़ता बलके bookmark के जरिये direct उस page पर चले जाते हैं बिलकुल उसी तरह जब हम internet को इस्तमाल करते हैं और मुख्तलिफ websites को विजट करते हैं तो बहुत सी ऐसी websites होती हैं जो हमें पसंद आती हैं और हम उन websites को विजट करना चाहते हैं ऐसा करने के लिए किताब की bookmark की थरह ब्राउजर भी हमें ये सहूलत मुहाया करते हैं कि हम अपने पसंदीदा web pages की list का record रखें ताके उन pages को दुबारा open करने में असानी हो कुछ web browsers में इनका नाम bookmarks है और कुछ में इनको favorites कहा जाता है मसलन, Netscape और Google Chrome के navigator में उनको bookmark कहा जाता है और Internet Explorer के browser में इनको favorites कहा जाता है इस module में हम इन web pages के लिए favorites की term इस्तमाल करेंगे आए, सबसे पहले ये सीखते हैं कि किसी web page को favorites की list में कैसे add करते हैं सबसे पहले हम browser को open करते हैं फिर इसमें उस page को open करते हैं जिसको हमने favorite बनाना है हम virtual university की website को favorites की list में add करना चाहते हैं लहाजा पहले virtual university की site को browser में open करते हैं इसके बाद हम menu bar से favorites को click करते हैं और हमारे सामने जो menu open हुआ है उसमें add to favorites पर click करते हैं अब हमें ये dialogue box नजर आ रहा है इसको चेक करने के लिए हम favorites के menu को दुबारा open करते हैं इसके last में देखने से ये पता चल रहा है कि virtual university की website favorites की list में add हो गई है आईए हम ये देखते हैं कि अगर हम browser को close करके दुबारा open करें तो favorites की list में add की गई websites सेव होती हैं या नहीं इसके लिए हम पहले browser को close करते हैं फिर हम बताएगे तरीके के मताबिक browser को दुबारा open करते हैं फिर हम menu bar में से favorites के menu को open करते हैं आप देख रहे हैं कि इसमें virtual university का web page saved है हमने favorites की list में web pages add करना तो सीख लिया है आईए अब हम ये सीखते हैं कि favorites की list में web pages की तादाद बहुत ज्यादा हो जाए तो इसको organize कैसे करते हैं इस section में favorites की list को organize करने के लिए हम folder create करने का तरीका सीखते हैं इसके लिए सबसे पहले हम favorites के menu को open करते हैं फिर इसकी option organize favorites पर click करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है इसमें नए folder को create करने के लिए हम new folder को click करते हैं ये देखें, new folder के नाम से एक icon इस dialogue box की main window में foreign create हो गया है इसको आप अपनी मर्जी से कोई भी नाम दे सकते हैं हम इसमें folder के नाम के लिए fv page list type करते हैं फिर हम enter key को press करते हैं आप देख रहे हैं के fv page list के नाम से एक folder create हो गया है आखिर में हम close के बटन पर click करते हैं लीजिये, हमने नया folder तो create कर लिया है आएए, इसमें web pages add करना सीखते हैं इस वक्त हमने yahoo.com का page open किया हुआ है इसको हम favorites के fv page list के folder में save करना चाहते हैं ऐसा करने के लिए हम favorites के menu को open करते हैं फिर इस menu की पहली option add to favorites पर click करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है इसमें name के साथ बने box में जो web page open है उसका नाम यानी yahoo लिखा हुआ नजर आ रहा है इसके बाद हम create in की window में fv page list के folder पर click करते हैं इसके बाद हम add के button को click करते हैं लीजिये, yahoo का web page favorites में add हो गया है इसको confirm करने के लिए हम favorites के menu को दुबारा खोलते हैं लेकिन ये क्या, yahoo का page तो इस menu में कहीं नजर नहीं आ रहा है अलबता, fv page list के folder के साथ एक arrow नजर आ रहा है आईए, इस पर mouse pointer लेकर जाते हैं जैसे ही हम mouse pointer को fv page list के folder पर ले गए हैं आप देख रहे हैं कि इसके sub menu में yahoo का shortcut icon नजर आ रहा है ये इस बज़ा से है क्योंकि हमने yahoo को fv page list के folder में add किया था लहाज़ा वो हमें अलहदा से नजर नहीं आया हम इसको क्लिक करके बहुत आसानी से इन web pages को open कर सकते हैं डिलीट favorites जब हमें favorites की list में से कुछ web pages की जरूरत नहीं रहती तो ऐसा भी मुम्किन है कि हम फालतू और गहर जरूरी favorites और folders को जब चाहें डिलीट भी कर सकते हैं आएए इसको सीखते हैं इस वक्त हमने Internet Explorer के browser को open किया हुआ है इसमें हम पहले favorites के menu को open करते हैं और फिर इसमें organize favorites पर click करते हैं हमारे सामने organize favorites का dialogue box open हो गया है इसमें जो window नजर आ रही है इसमें से हमने पहले वो page select करना है जिसको delete करना है हम यहां से virtual university को select करते हैं इसके बाद इन चार बटन्स में से delete के button पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि Wii U का web page favorite की list में से delete हो गया है और अब नजर नहीं आ रहा इसी तरह हम web page को delete करने के बाद FV page list को भी delete कर सकते हैं इसके लिए हम FV page list के folder को select करते हैं फिर delete की option पर click करते हैं हमें यह message नजर आ रहा है इसका मतलब है कि वाकई हम favorites के folder और उसके अंदर saved web pages को delete करना चाहते हैं अब हम अगर delete या yes के button को press कर दें तो folder delete हो जाएगा लेकिन फिलहाल हम इसको delete नहीं करते हम organized favorites के dialogue box को close करने के लिए close के button को click करते हैं favorites के साथ आप जबर्दस काम ये कर सकते हैं कि अपने आम या बहुत ज़्यादा इस्तमाल होने वाले web pages को menu bar के इलावा नई बार में देख सकते हैं ताकि किसी भी website को बहाँसानी single click से open कर सकें ऐसी bar को favorite bar कहते हैं यानि आप अपने favorites को अपने browser के tool bar में दिखाने के लिए उनके shortcut create कर सकते हैं इसका ये फाइदा होगा कि आप जैसे ही उन icons पर click करेंगे तो आपके सामने वो web page फॉरण open हो जाएगा आईए इसे सीखते हैं आप favorite web pages के shortcut icons तमाम browsers में create कर सकते हैं हम इस वर्ट Internet Explorer 11 के browser को इस्तमाल करेंगे सबसे पहले हम favorite bar को अपनी tool bar में लाने के लिए view पर click करते हैं अब अपने mouse pointer को tool bar के उपर लाते हैं अब जो list open हुई है उसमें से favorite bar पर click करते हैं तो ये देखें अब हमें tool bar में favorite bar भी नजर आ रही है इस वक्त हमने virtual university की website को open किया हुआ है आईए इसको links के favorite bar में add करते हैं इस दफ़ा हम favorites के menu को open करते हैं फिर इसमें add to favorite bar की option पर click करते हैं अब आप देख रहे हैं कि favorite bar में view के shortcut का भी इजाफा हो गया है साइट को favorite bar से भी open कर सकते हैं हम favorites की list को organize folder के dialogue box में देखने के इलावा ऐसा भी कर सकते हैं कि उन्हें ब्राउजर की screen में left side पर देख सकें आईए इसे सीखते हैं इस वक्त आपके सामने favorites का icon नजर आ रहा है आईए इस पर click करते हैं और देखते हैं कि इसका क्या मतलब है ये देखें जैसे ही हम इस पर click करते हैं तो हमें एक window नजर आ रही है इसे explorer bar कहते हैं इस वक्त explorer bar की heading में add to favorites लिखा हुआ है और नीचे favorites की tab में web pages की list नजर आ रही है हम यहां से भी favorite web pages को add और organize कर सकते हैं लेकिन इससे पहले हम इस explorer bar को मुस्तकिल तौर पर यहां set करते हैं इसके लिए हम यहां इस icon पर click करते हैं तो देखिए यह बार screen के अंदर ही set हो गई है और screen अब दो हिस्सों में तकसीम हो गई है दाएं हिस्से में website के content नजर आ रहे हैं जबके बाएं तरफ explorer bar नजर आ रही है हम mouse arrow की मदद से इस screen के area को कम या ज्यादा कर सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं अगर हम यहां से किसी page के icon पर click करते हैं तो वो page open हो जाएगा मसलन हम इस folder पर click करते हैं फिर इसके बाद इस web page के icon पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि अब हमें उस web page के contents नजर आ रहे हैं जिस पर हमने click किया था इस explorer bar को close करने के लिए हम add to favorites की headings के साथ बने cross के button पर click करते हैं इस section में हम web pages के text, image, data वगेरा को duplicate करना सीखते हैं duplicate का मतलब होता है किसी same information को एक से ज्यादा जगा पर देखना जिस तरह Microsoft Word में हम copy और paste की option से एक information को एक से ज्यादा जगों पर देखते हैं बिल्कुल उसी तरह हम web page के text, data, image या URL को किसी भी program, मसलन Word या Excel में duplicate कर सकते हैं सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि अगर हमें web page का text, data किसी और document में duplicate करना हो तो वो कैसे करते हैं बाज उकात हम किसी topic के बारे में notes बना रहे होते हैं या किसी topic को present करने के लिए उससे related information ढून रहे होते हैं अगर यह information हमें किसी web page में से मिल जाती है तो हम यह चाहते हैं कि हम इस information को web page से अपने document में copy कर लें आए, इसका तरीका सीखते हैं इस वक्त हमें यह web page नजर आ रहा है हम इसके data को copy करके Microsoft Word में paste करना चाहते हैं इसका तरीका यह है कि सबसे पहले हम इस web page के text data को copy करने के लिए mouse की मदद से इसे select करते हैं फिर हम edit menu को open करते हैं इसमें से copy की option को select करते हैं लीजे, हमारा selected text clipboard में save हो गया है इसके बाद हम target location के बारे में बताते हैं यानि हम यह बताते हैं कि इस data को कहा duplicate करना है इसके लिए पहले हम Microsoft Word को open करते हैं अब हमें Word की screen नज़र आ रही है इसमें हम home की tab से paste की option पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि web page का selected data Microsoft Word में कितनी आसानी से copy हो गया है सेविंग web page image जिस तरह हमने web page के text data को एक जगा से दूसरी जगा copy किया बिलकुल इसी तरह हम web pages के images को भी copy और paste कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले हम अपने मतलूबा page को open करते हैं इसके बाद इस image पर mouse से right click करते हैं जिसको copy करना है और sub menu में से copy की option पर click करते हैं Copy की option पर click करने से selected image अब clipboard में save हो गया है अब हमें पहले की तरह इस image को document में paste करना है इसके लिए हम फिर से paste की option पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि हमने web page की image को एक document में copy और paste कर लिया है Saving as a file हमने एक web page की text और images को एक document में paste करना तो सीख लिया है आईए अब हम ये देखते हैं कि किसी web page की graphics या images को एक file की सूरत में कैसे save करते हैं इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम browser start करने के बाद अपने मतलूबा web page को open करते हैं हम इस image को file में save करना चाहते हैं इसके लिए हम इस image पर right click करते हैं हमारे सामने ये sub menu open हो गया है इसमें से हम save picture as की option पर click करते हैं अब हमें ये dialogue box नजर आ रहा है यहां हम by तरफ navigation pan से इसको save करने की location को select करते हैं इसके लिए हम pictures के folder को select कर रहे हैं अब file name के सामने इसका नाम type करते हैं इसके बाद save as type के सामने जो format selected है हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं और फिर save के button को press कर देते हैं हमने graphic image को save तो कर लिया है अब हम इस file को open करके देखते हैं इसके लिए पहले हम picture folder को open करते हैं इस folder में अपनी मतलूबा file पर double click करते हैं तो ये देखें, वही picture अब हमारे सामने open हो गई है इस section में हम मुख्तलिफ files को download करना सीखते हैं Download से मुराद एक remote computer के data को अपने computer में transfer करना है या internet के जरिये किसी file को अपने computer में transfer करना है आईए, सबसे पहले किसी text file को अपने computer में download करना सीखते हैं इसके लिए पहले हम इस website को open करते हैं जिससे हमने file को download करना है website को open करने के बाद हम इस file पर right click करते हैं जिसको हमने download करना है हमें ये menu दिखाई दे रहा है इसमें से हम save target as की option पर click करते हैं जिससे हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है हम इसमें से कोई file name type करते हैं इसके बाद by तरफ से document का folder select करते हैं फिर हम save के button पर click करते हैं इस तरह से हम किसी audio या video file को भी download कर सकते हैं Saving a complete web page अगर आप किसी website को offline देखना चाहते हैं यानि कि अगर आप internet से connected नहीं हैं और आप virtual university की site देखना चाहते हैं तो आपको virtual university के web page को save करना होगा इसके लिए menu bar में file पर click करें और फिर save as पर click करें अब आप एक save web page का dialogue box देख रहे हैं इसमें file name के सामने file का नाम देए और जहां आप इस file को save करना चाहते हैं इसका पाच देए और अब save का button दबाएं यूँ आपका page save हो गया अब आप कभी भी इस page को देख सकते हैं printing web page आए इस section में हम web pages को print करना सीखते हैं जब हम web pages को print करते हैं तो हमें कुछ मसाइल का सामना करना पड़ता है आएए पहले इनको discuss करते हैं बाज web pages ऐसे होते हैं जिनकी width एक सफ़े की width से ज्यादा होती है ऐसे pages को print किया जाए तो पूरा web page print नहीं होता इस तरह के web pages को print करने का तरीका ये है के पहले इन web pages को हम save करते हैं और फिर इनको print करते हैं इसके अलावा simple printing में web pages का color data black and white नजर आता है इसकी वज़ा से इन pages का मकसद वाज़ नहीं होता उसका हल ये है कि इन web pages का color print लिया जाए आपको इस वगद एक web page नजर आ रहा है आए इसको print करना सीखते हैं सबसे पहले हम file menu को open करते हैं और इसमें page setup की option पर click करते हैं ये देखें हमारे सामने page setup का dialogue box open हो गया है इसमें पहला section paper option का है हम page size की drop down list को open करके इस list में से मतलूबा paper size को select कर सकते हैं इसमें पहले से ही letter size selected है हम इसी को select रहने देते हैं इसके नीचे दो और options हैं इसमें हम web page को portrait या landscape style में print कर सकते हैं इसके दाएं तरफ margins के section में हम page के right, left, top, bottom, margins को set कर सकते हैं इसी dialogue box से हम web pages के header और footer भी set कर सकते हैं header हमें web page के top पर नजर आता है और footer हमें हर page के bottom पर नजर आता है हम web pages के header और footer में title, url, page number और date की option select कर सकते हैं इसके नीचे change font का button है जिस पर click करके हम font, font style, size और color को तबदील कर सकते हैं फिलहाल हम इसे cancel करके ok का button press करते हैं वेb page का direct print लेने से पहले बेहतर है के इनका preview कर लिया जाए प्रिंट प्रिव्यू की option से हम web page को print करने से पहले देख सकते हैं कि वो page पर किस तरह से नजर आएगा आए एक web page को print preview mode में देखना सीखते हैं इसका तरीका ये है कि पहले हम file menu को open करते हैं फिर इसमें print preview की option पर click करते हैं हमें web page अब print preview mode में नजर आ रहा है हम इस mode में रहते हुए web page की printing option में कोई तबदीली नहीं कर सकते अलबता टूल बार के जरीए यहां से print का view तबदील करके देख सकते हैं कि print किस तरह का आएगा इसके इलावा नीचे इन buttons के जरीए अगले या पिछले web pages को देख सकते हैं print preview से वापैस normal mode में आने के लिए हम cross के button पर click करते हैं अब इस web page को print करने के लिए पहले हम file menu पर click करते हैं फिर इस में से print की option पर click करते हैं सबसे पहले select printer का section है यहां हमें वो printer नज़र आ रहा है जो हमारे computer से attached है हम इसी को selected रहने देते हैं अगला section इसमें page range का है इस वक्त इसमें all की option मुंतखिब है यानि इस वक्त अगर print लिया जाएगा तो तमाम pages का print निकलेगा पेज range में अगली option selected की है इसकी मदद से हम web page के selected portion को print कर सकते हैं current page की option से सिर्फ वो page print होता है जो उस वक्त screen पर नज़र आ रहा होता है यह option उस वक्त काम करती है जब web page में एक से ज्यादा pages हो हम pages की option में कुछ खास pages को print कर सकते हैं लेकिन हम सिर्फ पहले page को print करना चाहते है इसके लिए हम यहाँ box में number 1 को type करते हैं इसी dialogue box में एक section number of copies का भी है यहाँ से हम web pages की एक से ज्यादा copies print कर सकते हैं number of copies को हम up और down arrow को click करके define कर सकते हैं लीजिए अब हम web pages का print out लेने के लिए इसी dialogue box में से print की option पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने print पर click किया है web page हमारे computer के साथ attached printer पर print हो रहा है और ये उस web page के पहले page का print out हमें मिल गया है summary इस lesson में आपने सीखा कि एक page या screen से दूसरे page या screen पर जाने के process को web navigation कहते हैं और आपने ये भी सीखा कि navigation कैसे होती है यानि एक page से कैसे दूसरे page पर जाया जाता है किसी web page को किस तरह bookmark किया जाता है और favorites को कैसे organize करते हैं एक web page के text, picture या पूरे website को save करने का तरीका भी सीखा